नमस्कार, आप देख रहे हैं BT News Bihar. मैं हूं आपके साथ रवि मेहता। इस वक्त मैं मौजूद हूं पकठौल ग्राम में और pacs के अध्यक्ष का चुनाव नज़दीक आते ही आते ही गांव में सरगर्मियां बढ़ चुकी है। किसानों किसान जो भी हैं इस गांव के और pacs के लिए जो उम्मीदवार हैं लगातार हर घर जाकर वोट मांगने का काम कर रहे हैं। और आज मैं आप लोगों को बिहार के किसान की स्थिति के बारे में भी बताने का प्रयास करूंगा, क्योंकि जिस प्रकार से दिल्ली में आप देखेंगे किसान आंदोलन लगातार चल रहा है और कहा ऐसा जा रहा है कि बिहार में एपीएमसी एक्ट खत्म हो जाने की वजह से, मंडियां खत्म हो जाने की वजह से और जो जो किसी कृषि कानून है उसका प्रभाव यहाँ पे नहीं हो रहा है। यहाँ के किसान बहुत ही खुशहाल हैं, लेकिन वास्तविकता ग्राउंड पे बिल्कुल उल्टा देखने को मिल रही है। मैं बता दूं कि बिहार में जो एमएसपी पर धान, गेहूं और मक्का की खरीदी होती है वह कहीं ना कहीं pacs के माध्यम से ही होती है और pacs के अध्यक्ष का रोल उसमें सबसे अहम होता है। लेकिन आप देखेंगे कि जो पृष्ठभूमि है, जो ग्राम ग्रामीण जनता है, जो काफ़ी गरीब किसान हैं, उनको इस इस एपी इस pacs के माध्यम से बहुत सारी ऐसी सुविधाएं हैं जो नहीं मिल पाती है। उनका बजाबते कहना है कि किसा कि धान, गेहूं और मक्का की खरीदारी एमएसपी पे ना हो के इन लोगों को, बिचौलियों को, व्यापारियों को बेचना पड़ता है। ये समस्या लगातार जारी है और pacs को एक शेडो एरिया में देखा जाता है। एक कहावत है बिहार में कि pacs को लोग इस नज़र से देखते हैं कि उनको फर्जी किसान, फर्जी भुगतान और असली धान का फर्जी भुगतान के तौर पे देखते हैं। और मैं यहाँ के जो pacs के उम्मीदवार हैं रंजीत यादव, उनसे भी मैं मिलता हूँ और जानने का प्रयास करता हूँ कि pacs की क्या स्थिति है, किसानों को कितनी सुविधाएं मिल पाती है और कौन-कौन सी सुविधाएं मिलने जो उनको मिलना चाहिए फिर भी उनको नहीं मिल पाती है। सबसे पहले BT News सर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं ये आपसे पूछना चाह रहा हूँ, क्योंकि आप यहाँ के उम्मीदवार हैं और pacs को लेकर काफ़ी वहाँ की स्थिति होती है, लोगों की जानकारी कम होती है, जितनी धान, मक्का या गेहूं की खरीदारी होनी चाहिए एमएसपी पे pacs के माध्यम से वह नहीं हो पाती है, इसमें कितना सच्चाई है?
जी, इसमें कि सब बिल्कुल ये तो सब टोटल सही बात है। ये कोई चीज़ जो है किसान का जो मक्का उक्का जितना भी है वो pacs को जो धान उन जो गेहूँ जो यहाँ के जो अध्यक्ष अभी जो फ़िलहाल हैं वो कुछ ख़रीदारी नहीं कर रहे हैं। और हाँ हाँ इसीलिए हम मैदान में चुनाव लड़ रहे हैं।
इसीलिए आप मैदान में इस बार चुनाव लड़ रहे हैं।
और जित जितने माने जितना कि किसान का सुविधा होना चाहिए तो अभी तक ये फ़िलहाल जो है ये पाँच पाँच साल के लगभग बीस साल से जब तक ये pacs में रहे हैं अभी तक कोई एक दाना भी उपलब्ध नहीं किए हैं।
मीन्स जो खाद बीज या जो भी सुविधाएं आती है किसानों किसानों के लिए वह लोगों तक नहीं पहुंच पा रही है।
नहीं नहीं पहुँच रहा।
ये जो इस पंचायत के अध्यक्ष के बारे में बता रहे हैं कि कोई सुविधा नहीं मिल पा रही है, यही वस्तु स्थिति लगभग पूरे बिहार की है और किसानों की हालत जर से जर्जर होती जा रही है। इस पे सरकार का कोई ध्यान नहीं है, सब कुछ कागजी ही बन के रह गया है। खरीदारी भी कागजी, किसान भी कागजी, असली धान का फर्जी भुगतान भी होता कहीं पर बहुत जगह दिखता दिखता है। और भी लोग हैं, उनसे भी मैं जानने का प्रयास करूंगा, चूँकि ये अध्यक्ष इस बार उम्मीदवारी कर रहे हैं, लेकिन मैं ये भी दिखाने का आपका प्रयास करूंगा कि वास्तविक स्थिति किसानों की क्या है, क्यों बिहार के किसान इतने व्यथित हैं। उनका आय देश में सबसे कम है, लगभग उनचालीस सौ रुपया प्रति मंथ के हिसाब से उनका आय आंका जाता है। आइए बात करते हैं, आपका क्या नाम हुआ?
करोखन यादव।
करोखन यादव जी, आप लोग किसान हैं, कितना ज़मीन है आपके पास?
हाँ जी किसान है। पाँच बीघा।
पाँच बीघा ज़मीन है। तो जो उपज होती है उसको आप कहाँ बेचते हैं?
दलाल खां बिचौलिया खां बेचते हैं।
कितना इस बार गेहूँ मक्का आपने कैसे किस रेट में बेचा है?
सोलह रुपये बेच रहे हैं।
क्या गेहूँ, मक्का
हाँ गेहूँ। मक्का तो यहाँ नहीं होता है खेती। मैं यहाँ पर बिकता है दस से बारह रुपये किलो।
दस से बारह किलो।
हाँ दस बारह रुपये किलो मक्का बिकता है यहाँ पर।
चलिए, मीन्स बारह सौ रुपये क्विंटल मक्का की बात कर रहे हैं। एमएसपी आप देखेंगे सत्रह से अठारह सौ लगभग गेहूं की, मक्का की और धान की होती है, लेकिन इनको बिचौलिए के हाथों में बेचना पड़ता है। ये सबसे बड़ा दुखद है कि pacs के रहते हुए pacs की जिम्मेवारी होती है कि वह इनके इनको सही दाम दिलवाए, एमएसपी पे इनका गेहूं और बाकी जो भी फूड आइटम्स हैं उनको खरीदे, लेकिन ऐसा होता नहीं है। ये मैं जानने का प्रयास कर रहा हूँ। आपका क्या नाम हुआ?
प्रमोद चौरसिया।
मुझे ये बताइए कि बिहार के किसानों की, बिहार किसान इतने पीछे क्यों है, क्या कमी आपको दिख रही है?
यह सरकार की जो योजना है वो हद तक सही है, लेकिन जो लोकल जनप्रतिनिधि होते हैं वो इसका सही कार्यान्वयन नहीं कर पाते हैं।
मीन्स सरकार चाहती है कि एमएसपी पर खरीदा जाए, लेकिन जो pacs के अध्यक्ष होते हैं वह कहीं ना कहीं फर्जी काम कर जाते हैं क्या?
जी सही बात है। वो वो किसान से नहीं, वो व्यापारी से लेन देन करते हैं और व्यापारी के द्वारा माने व्यवसाय कराते हैं, अपना pacs के माध्यम से नहीं कराते हैं।
कागज पर ही किसान।
अगर कराते हैं तो वो पेपर पर कराते हैं। सरजमी के
चलिए, एक बड़ी बात आ रही है उभर के सामने। इनका कहना है कि जो pacs के अध्यक्ष होते हैं वह कहीं ना कहीं व्यापारी से, चूँकि व्यापारी किसान से कम दामों में खरीदता है और व्यापारी से pacs के pacs के अध्यक्ष एमएसपी का रेट दे के मीन्स आपस में साठ गट करके अपना पैसा उगाही के लिए उनसे खरीदारी करते हैं, फिर सरकार को वो कागजों में दर्शाते हैं कि हमने किसानों से खरीदा है। ये वास्तविकता है क्या?
हाँ, वास्तविकता यही है।
आपका क्या नाम है सर?
मेरा नाम हुआ सुरेश प्रसाद।
सुरेश जी, मुझे ये बताइए, चूँकि आप लोग किसान हैं, आपके पास कितना ज़मीन है?
पाँच सात बीघा है।
पाँच सात बीघा है। तो एमएसपी आपको नहीं मिल पा रही है, इसलिए किसान आंदोलन पे हैं दिल्ली में। तो क्या लगता है कि वो कानून से ऐसा कहा जा रहा है कि बिहार के किसानों को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो बिहार के किसान क्यों आंदोलित नहीं हैं?
किसान को आज कई एक साल से कुछ सुविधा नहीं मिला है, कोई सुविधा नहीं। एक बोरा खाद नहीं मिला है, बीज नहीं मिला है, ये मोनोपोलियो करते हैं। अब कहाँ ये बिचौलिया वाला काम करते हैं, किसको देते हैं, हम लोग को कोई पता नहीं। कहते हैं हाँ जाइए ना भूषण के यहाँ से ले आइए ना खाद। हाँ इस तरह की हाँ
व्यापारी से ले आइए, मीन्स pacs का कोई लाभ नहीं मिल पा रहा।
कोई लाभ नहीं। जो बकरी चरा रहा है उसको pacs का नंबर बना दिया है, जिसके पास ज़मीन है उसके पास उसको काहे के लिए बनाएगा। हाँ हम लोग के पास इतना ज़मीन है, चार सौ चालीस रुपया उसको दिए हुए थे, अभी तक नंबर पर किसी लड़का बच्चा को नहीं बनाया।
अच्छा, ये ऐसा भी देखने को मिल रहा है जिनके पास भूमि नहीं है उनको भी किसान घोषित करके उनका भी नाम चढ़ा दिया गया ताकि वो उन्हीं के फेवर में वोट करे, ऐसा है क्या?
हाँ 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 ऐसे ही है, ऐसा ही बात।
वोट की राजनीति है।
मीन्स उनको वोट चाहिए।
वो वोट हाँ हमको चाहिए। जो देखिएगा रोड पर बकरी चरा रहा है उसको नंबर बना दिया, ये जाएगा कहाँ, हमारे बात से कहाँ भागेगा, समझे। बिना पैसा को नंबर बनाया। यादव हमारा टोला में, राजो यादव के टोला में अब सबको बना दिया है, मगर हमको नहीं बनाया। हमने चर्चा किया रामजतन शर्मा को, हाँ हम कहा कि इस तरह की जुल्म ये किसी का खरीदारी के, के वाला नहीं है। ये पोस्ट जनता अब बुर्बक नहीं रहा, जनता बहुत होशियार हो गया। हाँ बदलाव करेगा तो करेगा।
मीन्स आप एपीएमसी का फुल फॉर्म देखिए कि एग्रीकल्चर प्राइमरी कोऑपरेटिव सोसाइटी है, मीन्स इसमें कोऑपरेशन होना चाहिए, लेकिन इस कोऑपरेटिव सोसाइटी को धंधे का सोसाइटी बना दिया गया है, ऐसा बात उभर के सामने आ रहा है। और भी लोगों से हम चर्चा करने का प्रयास करेंगे। इधर मुखिया जी हैं, पूर्व में जिला परिषद भी रहे हैं, मुखिया प्रत्याशी भी रहे हैं, और इनसे हम जानने का प्रयास। क्या नाम हुआ आपका सर?
मेरा नाम अर्जुन चौधरी हुआ।
अर्जुन चौधरी। आप क्या हैं वर्तमान में?
अभी वर्तमान में कुछ नहीं है, मैं दो समिति सदस्य था। 2006 में मेरी पत्नी मुखिया।
मीन्स एक्टिव हैं गांव में।
इससे पहले मैं भाजपा प्रखंड अध्यक्ष भी रहा हूँ। राजनीति से मैं भाजपा का करता हूँ।
जी, मुझे ये बताइए, चलिए ठीक है आप राजनीति से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन किसान कहीं ना कहीं किसानों से ताल्लुक़ हर फैमिली का है, आपका भी है, तो किसानों के लिए जो ये, ये pacs बनाया गया है, बिहार ने बनाया है किसान के बेहतरी के लिए, लेकिन ज़मीन पर ऐसा नहीं दिख रहा है, आपको कैसा लग रहा है?
सही बात है, आपने सही कहा और हमारे प्रमोद चौरसिया जी भी इस बात को रखे हैं, बढ़िया से रखे कि pacs अध्यक्ष जो हैं किसानों का लाभ नहीं देखते हैं, वो अपने लाभ के लिए वो व्यापारी से साठगांठ करते हैं और व्यापारी को कुछ दे के और ये जो बनाए हैं सदस्य उनका नाम चढ़ा के जो अपने चहेते को जिनको रहने के लिए ज़मीन नहीं है अगर जांच होगी तो पता चलेगा जिनके पास एक धूर रहने के लिए ज़मीन नहीं है, अंडर एज है, उनका नाम वो अपने चहेते को जोड़े हुए हैं। और जो किसान हैं, जो पाँच बीघा सात बीघा, यहाँ तो छोटे और मंझोले किसान हैं, लेकिन जिनके पास है भी तो उनका नाम नहीं जोड़ा गया।
हम्म।
जैसा कि आपने सुना सुरेश प्रसाद चौरसिया जी का बताए कि नाम नहीं जोड़ा जाता है। और इतना ही नहीं, आप देखिए मेरा नाम पिछले चुनाव में भी अध्यक्ष जी कटवा दिए थे जनार्दन यादव, और माननीय उच्च न्यायालय के आदेश के आलोक में मेरा नाम जुट के आया था। ये मेरी, मेरे पूर्व की कॉपी है, आप मैं रखा हूँ।
अच्छा, कॉपी भी आप रखे हैं।
और देखिए यहाँ 103 आदमी का नाम पिछले माननीय उच्च न्यायालय के आदेश पर ये जुड़ के आया था, जिसमें मेरा नाम देखिए यहाँ पचासी में है, जिसका पूर्व का क्रम संख्या यहाँ दिया हुआ है, अर्जुन चौधरी, युगल चौधरी नौ सौ तिरासी। रंजिश के कारण कटवा दिया गया। मैंने आवेदन भी देखिए मैंने निर्वाचित
मीन्स एक बात मैं, मैं जानना चाह रहा हूँ कि आप देखेंगे कि pacs में जो pacs के अध्यक्ष होते हैं वह कहीं ना कहीं अपने पंचायत में किसानों के प्रतिनिधि होते हैं, किसानों के नेता होते हैं और उनका काम होता है कि किसानों की समस्या को सरकार तक पहुंचाना और सरकारी सुविधा को किसान तक पहुंचाना। एमएसपी पर उनको जो है खरीदारी कर, भी करना उनका ही काम होता है। लेकिन ये एक ऐसा और एक शेडो क्षेत्र होने की वजह से इस पर किसी का ध्यान होता नहीं है। इसी का फ़ायदा उठाते हुए बड़े स्तर पर कागजी काम, फर्जी किसान बना के कागज़ पे ही भुगतान करवाते हैं, कागज़ पर ही खरीदारी भी कर लेते हैं। ऐसा बड़े व्यापक स्तर पर देखने को मिलता है और कहा जाता है कागज़ पे किसान खुशहाल दिखता है बिहार का, लेकिन वस्तु स्थिति आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो पंजाब के किसान जो आंदोलन आंदोलित कर रहे हैं उनको जितना तकलीफ है उससे कहीं अधिक तकलीफ में पहले से ही बिहार के किसान हैं। और बहुत तरह बहुत तरह की समस्या ये बोल रहे हैं। इनका कहना है कि जो जिनके पास ज़मीन नहीं है उनको भी नाम दे दिया गया है। तो थोड़ा सा और भी मैं जानने का प्रयास करता हूँ कि सरकारी योजना है किसान सम्मान निधि के द्वारा प्रत्येक व्यक्ति को दो दो हज़ार रुपया प्रत्येक किसान को मिलना चाहिए, वो यहाँ पे मिल रहा है लोगों को?
बहुत कम लोगों को जो जागरूक किसान हैं, मतलब कि दो से चार पाँच परसेंट होंगे किसान जिनको जो अपने से हाथ पांव फैलाए, pacs के माध्यम से नहीं, जो अपने कुछ लूर बुझ किए इधर उधर दौड़े तो उनका नाम चढ़ा और वो, वो मिल रहा है।
मीन्स जो पढ़े लिखे किसान, जो पढ़े लिखे किसान नहीं है उनको pacs के माध्यम से कोई सुविधा नहीं।
वो अध्ययन हाँ उनको कोई सुविधा नहीं मिल रही है।
ये राजनीतिक कार्यकर्ताओं के माध्यम से हुआ था।
और हाँ।
मिल रहा है उसी को जो उनका डफली बजाते हैं।
क्या नाम हुआ आपका?
देवेंद्र यादव किरतौल।
हाँ, क्या कहना चाह रहे हैं?
मिलता है उसी को जो उसका डफली बजाते हैं या जो अपने पाँव पे खड़ा है।
मीन्स जो गरीब किसान है, एक तो चलिए ठीक है,
गरीब किसान का यहाँ तक कि मेंबरशिप में नाम भी नहीं है, जिसका नाम था उसको भी कटवा दिया गया है। दूसरी बात, यहाँ की जो एज जिसका नहीं है वोट डालने का, अट्ठारह से कम है, वैसे व्यक्ति को यूज किया गया है, चाहे वो लड़की हो, गांव की बेटी हो, गांव की बहू हो, गांव का किसान हो,
जो ससुराल में है उनका भी नाम है, जो जो उनका चहेता है।
वैसे आदमी को यूज किया गया है इसमें।
और आपका क्या नाम हुआ?
हम तो बोल चुके हैं।
आप बोल चुके हैं।
हाँ, और ये जो है सब धन साहेबे का एक पुरानी कहावत है, pacs में आज तक जो कुछ भी आया है गया है, कोई बैठक अभी तक नहीं हुआ है, कोई बैठक नहीं हुआ है इसका।
लालमणि जी बोलबो बोलू वो बोल
जो मन में आया वही जो पहरेदार हैं उनका, उसी का कोरे कागज पर साइन करवाए और अपना काम करके चले गए।
मुखिया जी बोल आबो ना ए मुखिया जी।
चलिए और भी लोग हैं, इनसे मैं मिलता हूँ। आपका क्या नाम हुआ सर?
मेरा अनवर आलम पूर्व मुखिया पकठौल पंचायत जिला परिषद पति क्षेत्र संख्या सत्रह पूर्व।
अच्छा, अभी ये पूर्व में।
जी
अच्छा, मुझे ये बताइए कि जैसा कि यहाँ की आम जनता बता रही है, आप चूँकि प्रतिनिधि रह चुके हैं, जिला परिषद बहुत बड़ा अच्छा प-, बड़ा पद होता है, तो किसानों की जो समस्या है, फर्जी किसान बना दिए जाते हैं, उनसे वोट ले लिया जाता है, कोई सुविधा उनको मिलती नहीं है, जब चुनाव आता है तब लोगों का ध्यान भी उस पर जाता है, और इस बीच में, अ, लाखों, अ, की संख्या में लोग पैसा उगाही कर ले, कर जाते हैं किसानों के नाम पे।
जी।
तो क्या लगता है कि क्या सुधार होना चाहिए और, अ, पे-, pacs के तौर पे किसानों को क्या क्या सुविधा मि-, मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए?
सुविधा जो मिलता है वो सारे लोग बता दिए। यहाँ जो है वोट की राजनीति है इस pacs चुनाव में। और pacs के अध्यक्ष जो है अपने चहेता लोग को अपना पैसा दे के मेंबर बना करके सदस्यता किसान का, वो भी किसान नहीं, झोपड़ी में रहने वाले गरीब गुरबा का नाम इसमें जोड़ करके वोट की राजनीति ये pacs अध्यक्ष जनार्दन यादव करते हैं।
चलिए, बड़ी बड़ी बात उभर के सामने आ रही है। कुछ युवा लोग हैं और मैं, अ, इनसे बात करता हूं, क्योंकि युवाओं का चुनाव में सक्रिय होना बहुत ज़रूरी हो गया है, परिवर्तन युवा ही लाएगा। आपका क्या नाम हुआ?
मेरा नाम दीपक कुमार।
दीपक जी, आप पूरे सिनेरियो को जो अब तक आप लोगों ने सुना देखा, क्या लगता है कि क्या सुधार होना चाहिए और कहाँ-कहाँ कमियां हैं?
देखिए, अभी जो हमारे बुद्धिजीवीगण जो बोले हैं उनका हम फुल समर्थन करते हैं और हमारे गार्जियन हैं और पंचायत के तमाम गार्जियन हमारे साथ, हमारे रंजीत जी के साथ हैं और हमारे जितने युवा हैं वो लोग चाहते हैं हम राजनीति में भाग लें और हम जब युवा राजनीति में आते हैं तो कुछ लोग को मैंने दर्द होने लगता है और इस हम pacs के माध्यम से उन लोगों को बताना चाहते हैं कि हम युवा कहीं पीछे हटने वाले नहीं हैं। और ये pacs में जो गड़बड़ी हो रही है, अब अभी तक तमाम गड़बड़ी हुआ है। हम तमाम हमारे ग्रामीण इलाका किसान, छोटे बड़े किसान रहते हैं, अभी तक उनको कोई सुविधा नहीं मिला है।
चलिए, एक बात आप देखेंगे कि बिहार में अधिक संख्या में भूमिहीन किसान भी हैं और उनको दूसरे के खेत पे जाके खेती भी करनी पड़ती है, उनको सम्मान निधि भी नहीं मिलता है क्योंकि चूँकि उनके पास ज़मीन नहीं होता है। और साथ ही साथ जो भी क्षति फसल कहीं क्षति हो जाती है तो उसकी पूर्ति भी उन उन तक नहीं पहुंचती है, यह भी बात सामने आई थी। और जिनके पास ज़मीन है वो उनका जो फसल का रेट है उनको भी नहीं मिलता है, जिनके पास नहीं है वह किसी तरह यदि उपजा के कुछ अर्न करते हैं तो उसका भी एमएसपी पे दाम नहीं मिल पाना, यह कहीं ना कहीं बिहार के लिए दुर्भाग्य है और शर्मसार है। इसी स्थिति परिस्थिति को बदलने के लिए नए नए युवा उभर के सामने क्या कहना चाह रहे हैं?
<coughs> ये pacs चुनाव जो है, ये पूर्व के अध्यक्ष जो अभी वर्तमान में हैं, लमसम भी पंद्रह बीस साल से वो अध्यक्ष हैं और सरकार द्वारा जो भी कीटनाशक हो, बीज हो, खाद हो, वो किसान के हक हकूक जो मारी जाती है और उसके घर तक ये जो है सो नहीं पहुंचता है। इसलिए हम लोग चाहते हैं परिवर्तन। जो अगले जो जीत कर आएँगे वो सही ढंग से काम करेंगे और ज़्यादा दिन हो जाने के बाद ये कोई भी उम्मीदवार हो दादागिरी समझते हुए।
चलिए लास्ट में मैं यहाँ के उम्मीदवार से एक बार पुनः मिल लेता हूँ और हमारे साथ आपने भी सभी लोगों का दर्द सुना, समझा, तो क्या लगता है यदि आपको मौका मिलता है तो आप क्या सब करेंगे?
सबसे पहले जो किसान को जो भी समस्या है, खाद बीज, वो पहला सबसे मेरा वो है कि पहले नंबर में हम खाद बीज उपलब्ध कर देंगे। दूसरा नंबर जो भी कैंडिडेट जो किसान है सही में जांच पड़ताल करके उनको जो भी किसान है उनको pacs में पहले हम नाम जुड़वाएंगे, बढ़ाएंगे।
मेंबरशिप बढ़ाएंगे, है ना।
जी
एक बात और सारे लोग कह रहे हैं कि एमएसपी भी नहीं मिल पाता है, है ना, बैठक नहीं हो पाती है, कुछ बुजुर्ग बोल रहे थे, जिला परिषद साहब बोल रहे थे बैठक भी नहीं होती है, तो बैठक लगातार होगी आपके कार्यकाल में?
जी, हम एकदम है कि लगातार जो भी काम करेंगे पूरे समाज को लेकर और जो समाज को अच्छा लगे वो काम करेंगे और उन्हीं को सलाह सलाह लेकर जो भी काम करेंगे उनको सलाह लेकर करेंगे।
चलिए, इनका दावा है कि यदि मौका मिलता है तो कहीं ना कहीं यह नए सिरे से और बेहतरीन काम करने का काम करेंगे। आपका क्या नाम हुआ?
मेरा नाम प्रभात कुंदन हुआ।
आप तो युवा हैं और गांव में रहते हैं, तो क्या लगता है कि किसानों के लिए क्या-क्या होना चाहिए?
मैं एक चीज़ मैं बत, आप लोग का आलोक में देना चाहूँगा, जो किसान सम्मान निधि योजना के बारे में काफ़ी देर से आप चर्चा कर रहे थे, मैं उस पर एक बात कमेंट करना चाहूँ। जो हमारे गांव के जो कृषि पदाधिकारी हैं उसमें वो घूस मांगते हैं, उस किसान सम्मान निधि योजना पास करवाने के नाम पे वो घूस मांगते हैं।
ऐसा भी हो रहा है?
ऐसा भी हो रहा है।
मीन्स आप आपको आप जो सरकार आपको देती है उसमें भी उनको उनको घूस चाहिए?
जी, मैं जो आप हम जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराते हैं किसान सम्मान निधि योजना के लिए, वो रजिस्ट्रेशन के एवज़ में वो हमसे पैसा मांगते हैं।
मीन्स स्थिति इतनी बद से बदतर हो चुकी है कि किसान शिथिल हो चुके हैं, उनको ऐसा लगता नहीं है कि उनकी आवाज़ को सुना जाएगा। जो पदाधिकारी हैं वहाँ भी घूस मांगी जाती है, जो अध्यक्ष बनते हैं वह भी उनको अनसुना करते हैं।
बिहार में सुधार के लिए कहीं ना कहीं बड़े स्तर पर pacs में सुधार को लेकर काम करना होगा सरकार को। आप बने रहिए BT News के साथ। मैं हूं रवि मेहता, बेगूसराय, बिहार से।